दोगों का यह कहना है हर्श गुपता जाने के बाद में आईयम एकेस में कहीं ना कहीं धील हुई है आप क्या समझते हैं जो काम हर्श गुपता करना है वो करें जो आंटी करूप्शन बीरो में मैं उनके उपर खेश दाला सेंट्रल गुरुपमेंट में भी इनफार्म किया उसका रिजन है क्या नहीं उन्हें जाने का पता नहीं है क्यूंकि उन्हें खुद घलत किया था घलत आंटे हर्श गुपता सेम जो डिप्टी कमिशनर के रांग पे रहे कि जो किया इनूं कलेक्टर साब येक आदमी को पब्लिक में इनूं किसी का जो फ्लैक्स लेके ता उनके सामने भी जो नए डिप्टी कमिशनर आए उनके सामने भी जो नएक यमेले हैं अभी रिजवान अर्शद है और जित्टे और जितने भी तमाम चीजों हैं पांचलाब हजार 505,000-10,000 आदमी हैं इनके सामने भी बोल रहा हूं पूरे एक लाक आदमी का ऐ सा यह बात मेरी नहीं है। क्या नहीं हुआ यह बोल सकता हूं में। यह नहीं हुआ कि कोई आदमी हर बंदा जो एकलाक आदमी के वे कोट में ठाने में केज दिया। उस टेम पे बंगलूर के शिवाजी ने गरे के कमर्सेल ठाने में नहीं है। शीमोगा, धारवाड, मैसूर, चिकमंगलूर, हर जगा तो पैसा गया है, ये लोगों का पैसा 5,000 है, मेरा इसाब तो 14,000 कोड का है, 14,000 कोड रुपे पैसा गया, तो हर जगा के MLS इसके जिमेदार बनते हैं, कि ये केस बोल के रिजिस्टर नहीं करवाए, और इसको एक 20 दि इनके अंदर इनने मनसूर खान और जो भी बेग है, जो भी बाहर आ गए, 15 रोज से तीन मेने में, ये लोगों को पकड़ाएं क्यों, ये जब करें, तो अंदर होने से काम होता है, इसकी जिमेदारी है, मेलियों को होना चाहिए, इन्हों लामेकर्स हैं, इन्हों घर मेकर् इन्हों लामेकर्स होके, क्या काम करना चाहिए था, तो तुरंत CBA और ED इनके पास जंडे लेके गली में घुमने का नहीं, सोशल मेडियो में आने का नहीं, तो इनके पास जाके उनकी बेल कैंसल करने की, मांग रहे हैं, कहीं ना कहीं मनसूर खान बाहर रहे के, कोट में ऐ उसल बstiंडंग यह है, वो नुक्सान में भी मेरे साथ हैंख और फैदे में भी मेरे साथ हैं, उसल खैड़ा हैंज फैदे में , अभी नुक्सान हुआ तो भी बराबरी के हिस्सेदार है, तो ये मेरी जो इनिंसह बोल रहा है, सही है, आप कल रिज़वर्जार्व्षर जो पोले असंबली में खड़के हम काम कर दिया वह भी सही है क्योंकि KPIड आक्ट है और जो लुक्सान फाइदे के आइड को आके कंपेनी आक्ट है जो दोनों चलाने का ना दोग चलाने का है नहीं तो आप रिजब बाद लोग यहना मीडिया सोचल मीडिया यह पुब्लीक यह इनके यूनियंस यह लोग तमाम घलत लीट कर रहे हैं तो इसमें क्या है जब लुक्सान हो गया उसको किसको यह आदमी को जो क्या बात करते हैं पैसा चले गया तो क्या क्या किया कौन सा गंदा काम किया कितना दारू पी लिया कितना गंदे काम हमें दाला पैसा कहां गया तो यह लोगों को सबको मालूम है इनकी जिमेदारी यह जो 300 कोड रुपे की हर्श गुपता यह नवा डीसी आप यह एमेल यह और यह इदार है तिन सो कोड रुपे तुम्हें सल्फिश तुम्हें सल्फिश नहीं अब ऐसे होंगे तो पन्रह हजार कोड कहां से आएंगे पैसा जा नहीं सकता है पैसा जो बिजनस में प्राफिट में लास हुआ है इना जो सही लास किया लास का मतलब जो आप बोले ना आई से गंदे चीज़ों में हरकत में दाला मत जिस जगा पैसा रखा यह कुद दस गुना बड़ा है प्रापर्टी फारिन इंवेस्टमेंट चन्ने में बेंगलूर में यह क्यों यह का आदमी जो आप जंडे पकड़ने वाले जो मंत्रियों क यह यह मेले बनके आप जो बोलने वाले यह चीज तीन सो कोड रुपए जो सीज हुआ है वो सो कोड के कम हुआ है डिप्रिसेट होके इसमे टेनेंट का पैसा जाके तमाम यह का आदमी क्यों नहीं उसका पैसा कहा है यह पैसा पकड़ने की जिमेदारी यह पॉब्लिक भी क इमाम लोग है मदरसे वाले हैं और तमाम यह आर्गनिजेशन वाले हैं इसका पैसा कहा है क्यों कोड पकड़ेगी क्यों क्यों करेगी क्या मालो मैं इन्वेस्टिकेशन को तो इसलिए इसका पैसा पंदरा हजार को रुपए जरूर आएगा इने बोल रहा है इने केस दाल तो के दोनों तरफ चलेगी KPID विदान सभास होगी तो नहीं कंपेनी कोट भी पकड़ेगी कंपेनी कोट में यह नहीं है लास होगा तो तुम्हारा कुछ कोई पागल बोला पागल नहीं आइसे लोगों को चाहिए वो भी बोलो तो उसको आस्पेटली नहीं है तो नक्सान हो प्रूर आजाएगा माजिद इसमें यह जब आ गया तो पैसा दोनों तरफ से कोट करना है दोनों चीज में करके इसके उपर हमें जब तक उसके जैल के बंदन में नहीं रखते हैं जब तक इसकी केस नहीं होती क्या भी हम सरकार में मंत्रियां यह में लिया चीफ में रख उसकी गिरफतरी के लिए मांग जी थी कोट से क्या होगा सरकार काहां तक है प्रसुम तो मिरी मांग कल कल या परसुन के दिन रिजेक्ट ठरे हरार बहुत इसका रास्ता मेरा दूसरा दिये में दूसरे रास्ते से जा रहा हूं मेरे किस के साथ उनकी पिटीशन सबस्क्राइब हुआ हैं तो यह ले्ट के वझे से डिसमिस्किए और मैं मेरे तरीख से दूसरे तरीख से फिर जाओं मैं यही पूछ रहा हूं कि भी खानून पढ़ने वाले खानून बनाने वाले कपड़ा बनाने वाले धोबी का काम धोबियों को पूरा काम आता है तुम्हें लोग शरम के साथ खानून बनाने की जगह रोके यह सो भी तमाम मालूम नहीं है कि इसको बोल रहा हूं मैं यह पूरे मेल इसको ब तो इसलिए यह सो भी जमात फोलिटिकल जमात बनी है तो लोगों के उपर इन्हें बरी नहीं होना चाहिए कौन मनसूर और दुसरे बरी नहीं होना तो इसके उपर के पूरे केस आज कोट में खड़के अब जितने लोग बोलते हैं तुम्हारे टीवी चानल के सामने इसको क् कैसे मालूम हैं कि इसके उपर एक भी यह विडियस नहीं देगे एक भी कैस रिजिस्टर नहीं होके जो सिविल कोट में हो रहा है वो नहीं है क्रिमिनल में इन्हें बरी हो गया तो यह पैसा नहीं आता है यह काम क्यों करें क्यों करवा यह इतना खानून नहीं जानते हैं इतनी गंदेगी काम कर रहे हैं तो जरूर मेरे दिलेव इलम है मुझे ये लोग पूरे जरूरत पड़ी तो जैल जाएंगे। कौन? इसमें जितने सियासत लोग हैं, ये काम करवा रहा है, काम को घलत करवा रहा है, घलत तरिखे से लेके जा रहा है ना ED के पास, ना CBA के पास, ना पूलीस के पास इनका काम झिजन्डों से काम नहीं होता है, आसमभील ये हाल के इंदर एक काम नहीं होता है, ये नाándraval CM के पास काम नहीं होता है हानुन का तरिकह का से सुप्रिम कोड से यह बरी हो गया समझो यह पैसा कान से आ जाएगा बरी होने के इनू कारण बने हैं को बने जो 300 कोड का जो जंडा लेगे पर रहे हैं इनू बरी होने का मनसूर खान कु कराने की कोशिश में क्यूंकि नुत 3015 आजार कोड़ की तरफ पैसा हरा इनसान की, जमाद की, पबलिक की जिमेधारी है, जो औरत चिकमंगलूर में पैसा दाले है, उनकी नहीं है, यह जिमेधारी है, इन्ने पैसा का रखा है, कुन भी एक आदमी पकड़ा क्या, पोलिस कितना करके पकड़ेगी, पोलिस केस रिजि कि यह नहीं करवाए इसके बावज़ भी फैसला इनके हक में मिलेगा वो कोशिश मेरी हो रही है चाहिए सुप्रीम कोट से हो और यह से हो यह के पी एडी आक्ट से हो तमाम मिलके हो रहा है मत जो तमाशा कर रहे हैं यह लोगों को मालूम होना चाहिए यह खानून को गलत इस इस्तमाल कर रहे हैं जैसा ये डी जी पी आफ करनाटक और डिप्टी कमिशनर कलेक्टर आफ बैंगलूर जो मंजुनात जो आरश्ट हुए यह चीज़ां भूलके बैटे हैं हर आदमी इसका मतलब पॉलिस गलत किया पॉलिस इंस्पेक्टर गलत किया तो पॉलिस डी सी पी गलत वो भी तो जेल को जाएंगे तो गलत करने क्यों दे रहे हैं इनों गलती ये कर रहे हैं करके क्यों नहीं पूछ रहे हैं जंडे क्यों उठाते हैं रिवाल क्यों करते हैं रियाट क्यों करते हैं ये काम तुमारा नहीं है इनको मासूमों को मजलूमों को पैसा आना चा जेल में दलना अच्छा है, यह नहीं उसको पॉलिस नहीं पकड़ी हुआ, बुरा काम नहीं है अबी, उन हो सदां का जेल में जाना हुआ, वो खानून में बग्र बग्री होके, इसके लिए हमारा एवीडेन जमाना है, उन्हें काम पैसा रका ये जिमेदारी हर आदमी की हर इनसान की जो मैदान में जो पुब्लिक डिबेट में जो ग्रोन में खड़ रहा है इसकी होती है इसका 15,000 कोड रुपया का है ये पकड़ के लोगों को देना है ये लोग सोशल मीडिया में आना नहीं है एक तो रिजेन करना है अपना कपड़ा उतार के ने तो खान उनका काम करना है ये तमाम में में लिए ये मजलुमों के हक में और उनको हक मिलेगा मिलना चाहिए ये लोग घलत रास्ते में लेके जा रहे हैं